हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग बहुत ही जबरदस वीडियो होने वाला है और लोगों की पोल खुलने वाली है और पोल का धोल बजने वाला है तो मैं यही कहना चाहूंगा आप लोगों से आप लोगों से नहीं उन लोगों से कहना चाहूंगा जो इस वीडियो को देखके तो मैं कहूंगा देखो पाखंडियों ऐसा काम न करो राम का नाम बदनाम न करो तो आप समझ गए होंगे मैं किसके बारे में और कैसा बोला हूं तो मैं कहूंगा कि गुरुशरन महराज जो की पंडोकर धाम के अनुयाई है वहां के देखरे करता है वहां सब लोगों को जो ह ब्रहमित कर रहे हैं उनी के बारे में शब्द करना चाहूंगा कि भाई लोग देखो वो कितना ब्रहमित कर रहे हैं पैसा ठगी कर रहे हैं दो दो बीबिया रखे हुए हैं उपर से क्या है कि चुनार लड़ने जा रहे हैं वो भी आप लोगों के पैसे का तो आप लोगों पुराना मंदिर अगर गए होंगे तो वहां पंडोखर धाम में तो पुराना मंदिर एक बन रहा है और वह बन रहा था लेकिन इन गुरूर सरन महराज ने देखा कि पैसा बहुत ज़ादा आ रहा है और इसके अगेंस्ट हम पैसा ले नहीं सकते क्योंकि लेंगे तो कहां हम तो उन्होंने एक दूसरी विवस्ता खड़ी की, दूसरी जगे पे एक मंदिर इस्थापित किया और कहा जनता से कि हम इसके लिए पैसा ले रहे हैं। तो मैं जनता जनारदन आप लोगों से ये जरूर कहना चाऊंगा कि आखें मत मीचों आखें खोले रहो और देख के अपनी विवस्ता को समालो और अपनी मेरे साथ शब्द से शब्द लगा के और बात से बात लगा के आप लोग भी खड़े हो जाओ। जिससे आने वाली जनता जो है सही हो जाए क्यों आने वाली जनता को भी मालुम चले ये गुरुशनन मराज कितनी ठगी कर रहा है और यहां के जितने भी लोग हैं पूरा गैंग बना के चल रहा हैं कितनी ठगी आई हो रही है तो उससे आप लोगों को भी जानकारी हो आप प्लीज जंता हाँ मैं उन लोगों का नाम लूँगा एक अजे परमार जी है जो कि सुनना चाह रहे थे मेरे मुँ से और हमारे वीडियो चैनल पर सुनना चाह रहे थे और देखिए आपकी बात हमने रखी आप जा रहे थे कि खुलासा हो तो हमने खुलासा किया है और आप मेंसे जो भी चाहता है कि गुरु शैनन महराज का खुलासा हो तो इसी वीडियो चैनल पे हम करेंगे आप बोलिए आप अपनी बात रखिए हम वीडियो चैनल पे करेंगे देखिए पहली तो व्यवस्ता मैं आपको बताओं कि खुद तो तो वाइब रखे हुए हैं और कह रहे हैं कि मेरी एक बीबी जो की क्या बोलते हैं बंजर है और बच्चे पैता नहीं कर सकती है इसलिए मैंने दूसरी शादी किये ये मीडिया के सामने उन्होंने एलान किया है जो की छुप कहते हैं मीडिया को देखके और आप मीडिया के सामने जब निकले हैं और लोगों के सामने जब आये तो उन्होंने ये कहा कि मैंने दूसरी बीबी इसलिए किये कि पहले बीबी मेरी बंजर थी यानि कि खेती पे उन्होंने साब कहा कि खेती कैसे बंजर होती है और खेती उपजाओ नहीं हो पाती है उसी तरीके से मेरी वाइव जो थी पहले वाल अंदे बक्त ना बनिये जो अपनी बीबी को ठीक नहीं कर सकता वो आपको कैसे ठीक करेगा पहली बात तो ये और दूसरी बात ये कि वहीं के पंडोखर धाम के अन्युआई वहीं के लोगों ने फाई आर दर्च कराई थी इनके खिलाव कि ये दूसरी शादी कर रहे हैं उस भी है कि दूसरी बीबी लेके रहना चाहिए और अच्छा ठीक है रह भी रहो तो दूसरे भक्तों को क्यों आस्वाशन देते हो कि तुमारे बच्चे हो जाएंगे जब खुद बच्चे पैदा नहीं कर पा रहे हो तो दूसरों के बच्चे कैसे दिलाशा देते हो कि दूसरों के बच्चे हो जाएंगे ठीक है सेकंड बात पे हम आते हैं कि लोगों से 10,000, 11,000, 20,000, 21,000 रुपे की ठगी की बात नहीं कर रहा हूं मैं मैं बात कर रहा हूं लाग और दो लाग की ठगी की बात पांच लाग की ठगी की बात ऐसे ऐसे भक्त हैं जो लोगों को बताया गया है कि ये पूजा करनी है इसमें 50,000 का खड़ चाएगा देड़ लाग का खड़ चाएगा दो लाग का खड़ चाएगा पाद में जब चड़िया चुंग गई खेद अब पस्तावन होत गया जब चड़िया चुंग जाएंगी खेद जैसे राम रहीम बाबा भागे आशा राम बाबू भागे और उसी तरीके से ये गुरुशरन माराज भी एक दिन जो है अपना टोसा टंबर लेके भाग जाएगा तब आप क्या करोगे तब आप क्या करोगे ये अंडर्राउंड हो जाएगा बहुत चल्दी और जो भक्त हमसे कहना चाह रहे हैं उन्हीं से साफ साफ logic है मेरे पास और सारे evidence मौजूद है मैं उसी logic के साथ सारे evidence के साथ बात कर रहा हूँ और जिसको debate करानी है अगर गुरु शोरण मराज की तुमारे दम हो तो आप debate करा ले न हमारे साथ मैं debate करने को तयार हूँ press conference करने को तयार हूँ आपके गुरु का interview लेने को तयार हूँ और एक बात आप लोगों से ये जरूर कहूँगा आप लोग सुनने वाले हो सुन लो बेचैन मत हो न मैं ये एक बात जरूर कहूँगा कि कहते हैं लोग बहुत सारे जो उनके अन्याई हैं और जो उनके भक्त हैं वो ये कहते हैं गुरु शरन महराज मेरे सपनों में आते हैं तो मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि आप लोग एक बात गुरु शरन महराज से जरूर पूझना कि यार तुमारे सपने में कौन आता है तो वो ये जरूर कहेंगे यार ये दोनों लोग आपके सपने में जरूर आते होंगे और गुरु सरन महाराज भी पेचायन होंगे कि हम दोनों लोग सपने में आ रहे हैं तो भक्तों जरा वेकार की बातें और आडंबरों से सचेत हो जाओ और यही भलाई है और आप लोग जो हो ना परेशान हो किसी पेशन्ट को पैसा मत देना यह पैसे का बहुत बड़ा है भूका इसको पैसे देने की जरूरत नहीं है और तूसरा है यह गुपता कौन गुपता जो भी गुपता हो वो साथ में बैठता है 300 रुपए का इन्वेलप पकड़ाता है उससे भी सचेत रहना वो भी तुमें पकड़ाएगा 40,000, 50,000 रुपए की पूजा करना एक भक्त हमसे कहता है मेरे वीडियो पे कमेंट पड़ा हुआ था कि वो यह कहता है कि गुपता जी ने यह बोला है मुझसे कि तुमारी जो है पड़्ची जो भी तुमने अमावस्या की पड़्ची कटवाई थी वो कम की थी अब ज्याद कोविडेंस के साथ मैं प्रूफ के साथ आया हुआ हूँ और मेरे साथ सारे भक्त खड़े हुआ है जिनका पैसा तुमने लूटा हुआ है और पैसा लूट के मैं चैन तो लेने नहीं दूँगा इसलिए लेने नहीं दूँगा तुम यार कहीं और ब्लैक मनी ले जाते कोई बात नहीं होती, तुमने जो भगवान के नाम पे ठगी की है, हनवान जी के नाम पे ठगी की है, मंदिर बनवाने के नाम पे ठगी की है, और एक एक भक्त से तुम दो दो लाख रुपे ले रहे हो, आप लोगों को सचेत करता हूँ, एक भक्त से दो दो लाख रुपे ले रह तुम्हारा काम नहीं हो पाएगा तुम इसमें विफल sind on the कि आरे यार तुम हमें विफल करके दिखाओ हमें हमें सच्चे हन्मान जी के भगत हैं तो हमारे साथ खड़े होई है और आस्ता को भिखने ना दीजिए जो आस्ता के आड में ये जो ठगी चल रही है उसको भिखने ना दो आप ये मान के चलो सरकार एक नॉर्मल आदमी जो म कमा रहे हैं इन से जरा पूछिए हसाब किताब कोई लेगा आप ये मान के चलिए दुनिया भर के इतने लोग हैं सारी वैवस्ताएं हैं सारे इंकम टैक्स डिपार्टमेंट में कोई किसी के रिष्टदार कोई किसी के रिष्टदार कोई पुलिस डिपार्टमेंट में ये क docs ठोड़ाओ क्षोलना ही नहीं चाहते हैं घर में बैठेवा say Amnon genau बढ़के मान confront शचर्प मनCs आंगे gi लटें आपने लाधिये सामने अपना लड़िये अपना हम्न कि कसम हनुमान narcis की क्शब अगर तुम लोग सच्चे भगतो तो आके लड़ो अपनी लड़ाई खुद लड़ो मेरे साथ खड़े हो मैं तुमारे को पैसा एक एक जैन्वेंटी से एक एक रुपिया दिलाऊंगा तुम इस जो है आडंबरों से हट के बात करो और इसके नाम FIR करवाओ मैं कहता हूँ मैं आज के वीडियो में ये कह रहा हूं कि जोuto MP के DGP हैं आप रिक्मंट करो हमारा वीडियो फॉरवड करो उनको उनका नंबर आपको नेट पे मिल जाएगा MP के जो DGP हैं उनके नंबर पे फॉरवड करो मेरा वीडियो कि ये पंडोखर धाम का जो भी पुजारी जो भी आडंबर कर रहा है लोगों से दो-दो लाग रुपए है ब्लैक मनी के रूप में ले रहा है ब्लैक मनी आप समझते हो हम लोगों को लेने नहीं दे रहे हैं एक रुपिया हम लोग नहीं कमा वा रहे हैं यह बिना पड़्च को ये बाइस समझ में नहीं आती है क्या खोलकर धिकाओं आप लोग क्या खोलrant चाहूँगे क्या चीज़ देखना तो क्या उनको यह नहीं दिखा था कि हम लोग यह बात बोलने वाले हैं अब्स तोतों में इतने पास्त में नहीं थे कि तुम्हारे बारे में महें सब करों बोला और करी करने का अरमिम्सी लेने का हाँ और भॉल खोल के रहेंगा ओव रहा है तो हमारी एक एक मिनट की पॉल खोला है बाबा जी है वो जो भी बताते हैं किसी के बारे में या वो है पैसे लेते हैं उसकी पूरी जानकारी हमारे चानल पर आपके पास है तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि सब लोग आईए लाइव क्योंकि मैं लाइव आके सारी चीजे बताती हूं और सारी इंफर्मेशन में देती हूं तो आप से सबसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल पर आईए क्योंकि मेरे चैनल पर डिस्क्रिप्शन में भी कई सारे वीडियो दिये हुए इनकी जानकारी के बारे में कि आप लोग जाते हैं पैसा खर्च करते हैं आपना इतनी मुश्किल से आप लोग कमाते है और अपना पैसा देखकर कोई जानकारी आप चाहिए निस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियो के लिंक लगे हुए हैं उन पे जाके देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए सेकंड पार्ट देखने के लिए बहुत ही जल्दी नेक्स वीडियो में आपसे मुल